हेलो गाइस, तो एक बार मैं रोहित शर्मा फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Jupiter Classes में। तो इस वीडियो में बात करेंगे अपना हमारा जो हमारा ये error detection का था पार्ट नंबर टू डिस्कस करेंगे। फिफ्टी इंपॉर्टेंट रूल्स मैंने आपको बताए हैं, मैं आपको बताऊंगा आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलते हैं पहले रूल की तरफ। गाइस आज हमारा सिक्स्थ रूल रहेगा आज हमारा ये, ठीक है। पांच रूल मैं पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुका, कर चुका हूँ, वो रूल अगर नहीं देखें पिछली वीडियो में जाकर देख लीजिएगा गाइस, ठीक है। चलते हैं, देखते हैं इस रूल में क्या बताया गया है। यहाँ देखेगा guys, then plus any other, ठीक है, देन प्लस एनी अदर, ठीक है। जब भी आपके पास देन लिखा रहे, ठीक है, उसके बाद एनी अदर लिखा रहे, उस वक्त आप क्या लगाएंगे, सिंगुलर काउंटेबल नाउन। जो ये मैंने एस सी एन लगाया है, ठीक है। तो गाइस सी यहाँ पे क्या है, सी का मतलब है काउंटेबल, एन का मतलब है नाउन, ठीक है, क्लियर है। देन एनी अदर जब लिखा रहे उस वक्त आप क्या यूज करेंगे, इसमें singular countable noun plus singular verb आप इसमें यूज करेंगे। उसके बाद दूसरा, दूसरा rule, then plus all other. जब आपके पास देन प्लस ऑल अदर लिखा रहेगा उस वक्त आप क्या यूज करेंगे, प्लस प्लूरल काउंटेबल नाउन आप उसमें यूज करेंगे। अभी आप एग्जांपल से देख जाओगे, ठीक है। तो गाइज आप error detection से खेलना सीख जाओगे गाइज, ठीक है। बस वीडियो को आप अच्छे से फॉलो कीजिएगा। उसके बाद then plus anybody, somebody, nobody, ठीक है। जब भी आपके पास ये सब चीजें लिखी रहेंगी, देन के साथ एनीबॉडी लिखा रहे, समबॉडी लिखा रहे या नोबॉडी लिखा रहे, इनमें से कोई भी लिखा रहे, उसके साथ आप एल्स लगाएंगे। क्या लगाएंगे गाइस, एल्स यूज करेंगे, ठीक है। यहां तक क्लियर है। मैंने कहा था सिर्फ एक एक रूल, लेकिन कितने रूल सीख लिए आप, सीख लिए यहाँ पर आपने, एक दो तीन, ठीक है। देखिए चौथा रूल, नो। जब भी आपके पास नो लिखा रहे प्लस अदर लिखा रहे, तब आप क्या करेंगे, singular countable noun plus singular verb. तो गाइस आपको ये बार बार रिपीट करने पड़ेंगे, रिवाइज करने पड़ेंगे, तभी आपके पल्ले पड़ने वाले हैं, ठीक है। राम इज बेटर देन, जब हमारे पास क्या है, Ram is better than any other boys in the class, ठीक है। राम जो है वो दूसरे लड़कों से क्या है, बेटर है। लेकिन मैंने क्या कहा आपको, जब भी आपके पास एनी अदर लिखा रहे तब आप यहां पर क्या लगाएंगे, सिंगुलर नाउन लगाएंगे। क्या लगाएंगे गाइस, बिल्कुल अच्छे, बहुत अच्छा बोला आपने, सिंगुलर नाउन लगाएंगे। तो यहाँ पर ये बॉयज क्या है, ये तो प्लूरल है। क्या है गाइस, ये तो प्लूरल है। प्लूरल हम यहाँ पर नहीं लगाएंगे, हम क्या लगाएंगे, Ram is better than any other boy in the class, ठीक है। ये क्लियर है, ओके। चलते हैं अगले वाले पॉइंट की तरफ। Ramu is better than anybody. जब भी मैंने आपसे कहा एनीबॉडी हो, यहाँ पर समबॉडी हो, नोबॉडी हो, तब आप इसके साथ क्या यूज करेंगे, एल्स यूज करेंगे, ठीक है गाइस। ये भी क्लियर है, ओके गुड। अगला है हमारे पास Ramu is better than all other. जब भी आपके पास ऑल अदर लिखा रहे, देन के साथ आपके पास ऑल अदर लिखा रहे, ठीक है, उसमें क्या लगाएंगे आप, मैंने क्या कहा था आपसे, उसमें आप लगाएंगे सिंगुलर काउंटेबल नाउन और लगाएंगे आप सिंगुलर वर्ब, ठीक है। सॉरी, ये किसकी बात कर रहा हूं मैं, ऑल अदर की। जब भी मैं ऑल अदर की बात करूंगा उसमें लगाऊंगा मैं क्या लगाऊंगा गाइस, प्लूरल काउंटेबल नाउन। तो बॉयज क्या है, ये काउंटेबल है या नहीं है? एग्जैक्टली, बिल्कुल सही कहा आपने, सही, सही सुना आपने। बॉयज जो है गाइस हमारे पास यहाँ पे काउंटेबल नाउन है, ठीक है। तो गाइज मैंने क्या कहा, जब भी आपके पास देन प्लस ऑल अदर लिखा रहे उसके साथ आपका क्या आएगा, प्लूरल काउंटेबल नाउन आएगा, ठीक है। ये क्लियर है। चार यहाँ पर मैंने आपको रूल बता दिए। चलते हैं अगले वाले रूल की तरफ। अगला वाला रूल है गाइस हमारे पास रूल नंबर सेवन। इसमें क्या है, जब भी आपके पास one of, each of, every of, जब भी आपके पास ये तीन चीजों में से कोई भी लिखा रहे उस वक्त आप क्या करेंगे, प्लस इसमें आप प्लूरल नाउन लगाएंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे। याद रखना है गाइस, प्लूरल नाउन लगाएंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट रूल है, इसको अपने दिमाग में बिठा लीजिए, ठीक है। क्या है, one of my best friends is our engineer. अभी यहाँ पे बताया गया है, आपको बताना है कि one of my best friend is our engineer. मैंने आपसे क्या कहा, जब भी आपके पास वन ऑफ यहाँ पे लिखा रहे, ठीक है, तो आपने क्या लगाना है, प्लूरल नाउन लगाना है। क्या लगाना है, प्लूरल नाउन और सिंगुलर वर्ब। अब ये देखिए मैंने फ्रेंड्स लगाया यहाँ पे, ये फ्रेंड्स क्या है गाइज, ये है हमारे पास प्लूरल नाउन है कि नहीं है प्लूरल नाउन ये, ओके गुड। अब वर्ब क्या लगाएंगे हम यहाँ पर, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे, तो मैं यहाँ पे इज को टिक करूंगा और आर मेरा गलत हो जाएगा, ठीक है गाइज, ये क्लियर है, ओके। चलते हैं अगले वाले पॉइंट की तरफ। अगला वाला पॉइंट है he is one of the children who was were playing game. अब one of the children, he is one of the, मैंने क्या कहा, वन ऑफ जहां पे लिखा रहे ईच ऑफ हो, एवरी ऑफ हो, तब आप क्या करेंगे, प्लूरल नाउन लगाएंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर करा, he is one of the children, ठीक है, वो उन बच्चों में से एक है, who was were playing game. अब चिल्ड्रन क्या है गाइस हमारे पास, चिल्ड्रन है हमारे पास प्लूरल नाउन, ठीक है। इसके साथ मैं किसको टिक करूंगा, किसको टिक करूंगा गाइस, अभी यहाँ पर आप देखिएगा प्रेफरेंस किसको मिलेगी, यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगी इस हु को। किसको मिलेगी, जब भी आपके पास, याद रखिएगा ये एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर आपके पास गाइस, जब भी आपके पास क्या है, प्रेफरेंस मिलेगी हु को। अभी यहाँ पर देखिए he is a children, children की बात कर रहे हैं ना, तो चिल्ड्रन क्या है मेरा, प्लूरल नाउन है। क्या है मेरा, प्लूरल नाउन है, तो इसमें मैं किसको टिक करूंगा, किसको टिक करूंगा गाइस, वर को टिक करूंगा। अभी हमारा यहाँ पर ये रूल नहीं लगता है, ठीक है। जब भी हमारे पास he is one of the children ये वाला होगा, one of the children, one of भी है लेकिन आगे आपके पास हु भी है, ठीक है, उसमें आप इस हु को प्रेफरेंस देंगे। किसको प्रेफरेंस देंगे, you will give the preference to who, ठीक है, हु को प्रेफरेंस देंगे तो इसके अकॉर्डिंग लगेंगे। चिल्ड्रन की बात कर रहा है, चिल्ड्रन, तो इसके इसमें क्या आएगा, चिल्ड्रन क्योंकि प्लूरल है तो प्लूरल ही यहाँ पर आएगा, ठीक है गाइज, ये क्लियर है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं गाइज, ठीक है, इसको ध्यान से नोट कीजिएगा। अगला है he is one of my best friends who was were playing games. अभी देखो ये यहाँ पर बताया गया है वो मेरे दोस्तों में से एक है, ठीक है, who was were playing game. अभी यहाँ पर आप क्या करेंगे, जैसे मैंने आपको कहा जब भी आपके पास यहाँ पर गाइज हु आ जाएगा, आगे ये रूल आप पढ़ेंगे, ठीक है, लेकिन आप ये बता दूं जब भी आपके पास वन ऑफ हो, होगा और हु का रूल होगा उस वक्त आप यहाँ पे क्या यूज करेंगे गाइज, वर को यूज करेंगे, क्योंकि देखिए ये फ्रेंड्स है और फ्रेंड के साथ हु लगा हुआ है, तो यहाँ पर मैं किसको यूज करूंगा, वर को यूज करूंगा, ठीक है। कहीं कहीं पे वन ऑफ वाला हमारे पास हु की, जब हमारे पास क्या होता है, जब हमारे पास गाइस एक मिनट सॉरी, जब हमारे पास क्या रहता है, जब हमारे पास हु रहता है उसमें हमारा वन ऑफ वाला रूल थोड़ा सा खत्म हो जाता है, ठीक है गाइस, ये क्लियर है। चलते हैं अगले वाले रूल की तरफ। ये हमारे, हमारे पास गाइस अगला वाला रूल है। यहाँ पे देखिए क्या कुछ वर्ड्स दिए हैं, perfect, unique, ideal, chief, universal, complete, entire, excellent, supreme, relatively, fairly, comparatively, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ ये वर्ड्स दिए रहते हैं, ठीक है। अभी देखिए आपने क्या करना है, इन वर्ड्स को अपने दिमाग में रखना है। बिठा दिया, ओके बिठा दिया। अब आगे देखिए, आपने कभी भी कंपेरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री इन वर्ड्स के साथ कभी भी यूज नहीं करनी है। क्या करनी है आपको पता है ना, कंपेरेटिव डिग्री क्या होती है पता तो है, लेसर, ठीक है, smaller than, greater than, bigger than, ये हो गई हमारी कंपेरेटिव डिग्री। उसके बाद हमारी सुपरलेटिव डिग्री क्या होता है, मोर, ठीक है, मोर ब्यूटीफुल, मोस्ट ब्यूटीफुल, ये क्या हो गई हमारी सुपरलेटिव डिग्री हो जाती है। अभी देखिए यहाँ पे क्या है, this room is relatively more comfortable. जब भी मैंने कहा रिलेटिवली आपके पास हो, रिलेटिवली आपके पास हो, उसके साथ आप क्या करेंगे, कभी भी कंपेरेटिव डिग्री को नहीं लगाएंगे। तो मैं क्या करूंगा, this room is relatively comfortable. Guys clear है, सौ रुपये का आपको बता रहा हूं मैं, सौ रुपये का रूल है ये, ठीक है, बिल्कुल फ्री में मिल रहा है, ठीक है गाइस। थोड़ा जोक भी, जोक भी बीच में आपको सुनाना चाहिए। अगला है, I have never seen more complete book on GK, ठीक है, मैंने कभी भी पूरी जीके पे कंप्लीट बुक नहीं देखी है। अच्छा नहीं देखी, फिर मैं क्या करूं। अच्छा देखिए अब यहाँ पर क्या है, मैंने कहा जब भी आपके पास कंप्लीट लिखा रहे, perfect, unique, ideal, chief, universal, complete, entire, excellent, supreme, relatively, fairly, comparatively, जब भी आपके पास ये लिखे रहे तब गाइस कभी भी आप यहाँ पर इसके साथ ना ही सुपरलेटिव डिग्री लगाओगे, ना ही आप क्या करोगे, ना ही कंपेरेटिव डिग्री लगाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर मोर ये सुपरफ्लोस यहाँ पर लगाया गया है, ठीक है। I have never seen complete book on GK, ये आपके पास यहाँ पे ठीक रहेगा, ठीक है। तो अगले आ, आगे देखते हैं गाइस क्या है। आगे है हमारे पास अगला रूल, रूल नंबर नाइन, ठीक है।
If work A is directly proportional to work B, ठीक है, अगर ए का जितना काम है तो उतना ही डायरेक्ट, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बी के, ठीक है, अगर ए ज्यादा काम करेगा बी भी ज्यादा काम करेगा, सी ज्यादा काम करेगा वो भी ज्यादा काम करेगा, ठीक है, तब क्या होगा, then we will use comparative degree both side. उस वक्त हम दोनों साइड क्या करेंगे, कंपेरेटिव डिग्री को लगाएँगे with the before that degree, उस डिग्री के पहले हम द लगाएँगे, क्या लगाएँगे, द लगाएँगे, जैसे कि द प्लस कंपेरेटिव डिग्री यहाँ पर मैंने आपके लिए लिख, लिख लिया है, ठीक है। आगे देखते हैं एग्जांपल, जैसे कि क्या है, the highest the race the greatest the profit, ये हमारे पास गलत, मैंने आपसे क्या कहा, हम यहाँ पर क्या करेंगे, कंपेरेटिव डिग्री लगाएँगे द के बाद, the higher the race, the higher the race the greater the profit, the higher the race the greater the profit, ये है हमारा यहाँ पर रूल। चलते हैं अपने इस वीडियो के लास्ट रूल की तरफ। तो गाइज प्रोग्रेशन, ठीक है, रिग्रेशन, ठीक है, then we use double CD in that sentence. CD means comparative degree, comparative degree, ठीक है। जब भी आपके पास प्रोग्रेशन हो, रिग्रेशन हो, डबल हो, उस वक्त हम क्या करेंगे, डबल कंपेरेटिव डिग्री यहाँ पर लगाएँगे। जैसे कि Sonia is getting fat and fatter, Sonia fat भी हो रही है, फैटर भी हो रही है, इसलिए हम इसमें क्या लिखेंगे, Sonia is getting fatter and fatter, ठीक है, बिगर एंड बिगर, ठीक है, लेसर एंड लेसर, ठीक है। जब भी होगा तो दोनों वहां पे हम कंपेरेटिव डिग्री को यूज करेंगे, डबल डबल करेंगे, ठीक है। तो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो, अच्छी लगी तो आपको पता है आपको क्या करना है। तो guys thank you, God bless you all.